जैहिंद एवरिवन तो यहाँ पर नीवी SSR के आप सिभी के form apply हो रहे हैं तो यह जो form apply हो रहे हैं इसमें आप सिभी के कल से apply होंगे तो इसमें कौन-कौन से document की ज़रूत होगी और यहाँ पर कौन-कौन लोग इस नीवी SSR का form को apply कर सकता है वो भी बात कर लेते हैं और यहाँ पर अगर आपके पास इन documents में से जो document नहीं होगा जो आप सभी को बताऊंगा तो आपका form apply नहीं होगा आप सभी को बाद में problem आएकी तो अभी पहले अच्छी से इसको दियान से देख लेना तो यहाँ पर अभी-अभी आप सभी का SSC-CHSL SSC-CHSL ठीक है इसका आप सभी का result आया है और cutoff इसकी काफी हाई गई है जनरल के 157 पैंट 3 और OBC के 156 SCHT 140 और 130 के आप सपस cutoff यहाँ पर गई है ठीक है तो जिन लोगों को देखना है वो जाकर आपको लोग इसको देख लेंगे चिलेगा तो हम बात करते हैं Navy SSR exam के बारे में और यह जो आप सभी काना cutoff photo सब कुछ मैं आपको टेलिग्राम पर डा जेता हूँ आप लोग देख सकते हैं टेलिग्राम का link वीडियो के description में है इस type से दिखाए देगा आप सभी को biology तीन सब्जेक्ट हैं क्या क्या सब्जेक्ट हैं जिसके पास में physics, biology और chemistry आप सभी को दिखाए दे रहोंगे यह यह यहाँ पर लिख हुए तो यहाँ पर लिखा हुए आप सभी का physics chemistry और आप सभी का सबसे पहला आता है biology ठीक है जिसके पास यह सब्जेक्ट न तो वह इसका फॉम प्लाइए कर सकता है कौन सी class में 12th class में कौन सी class में 12th class में और डेटो पर जादू एक नवंबर दोहर तीन से लेकर एक नवंबर दोहर तीन से लेकर डेटो पर त्यापर रुगई गई है 30 April 27 की बीच पर जिसकी की डेटो पर ते है वो भी इसका फॉम प्लाइए कर सकते है आयोब आप लोग दोनों चीज़े समझ चुके हैं अब बात करते हैं डोकुमेंट की इसके जो फॉम प्लाइए आप लोग 7 सिप्तमबर से लेकर 17 सिप्तमबर तक कर सकते हैं तो फोटो में आप से भी का फोटो कैसा लगते हैं आप से भी को बता दें फोटो आप से भी का आपका यहाँ पर फोटो है ठीक है आपके हाथ में एक तक्ति होनी चाहिए फोटो पर उस पर नाम और डेट ब़र्थ लिखी हो मैं आप से भी को दिखाता हूं इस टाइप से फोटो होगा आप से भी का ठीक है फोटो आपको यहापर कोई तक्ती होगी तक्ती में आप से भी क्या लिखाने है उसमें आपको capital letter में name लिखने है ठीक है ओपर अपना name लिखेंगे जैसे की मेरा नाम जावेद है तो मैं अपना नाम जावेद लिखुँगा आप लोग अपना पूरा नाम लिखेंगे ठीक है तक आपसे भी लोग अपने आप यहाँ पर date लिख देंगे, simple, नाम और date, name और date यहाँ पर लिखने है, simple यह आपका photo हो जाएगा फिर आपके यहाँ पर sign की जरुत पड़ेगी, signature sign की जरुत पड़ेगी, जैसे कि मैं यहाँ लिखता हूँ, ठीक, राहुल की signature हैं, तो आप लोग यहाँ पर simple ऐसे लिख सकते हैं राहुल, तो अपने जो signature है signature की जो आप से भी को जरुत पड़ेगी, उसका photo click होगा, आप से भी का left hand thumb ठीक है, left hand thumb आप से भी का यानि कि simple कह सकते हैं, आप से भी का जो thumb है, उसकी जरुत पड़ेगी आप लोगों यह करने, जो आप से भी के यहाँ पर ink आती है, ठीक है, जो आपका pad आता है pad पर उसको लगाने, यहाँ पर अपना thumb लगा कर उसको click कर लेने, ठीक है वह आप से भी के लगएगा, scan होकर, ठीक है जो उन से भी आपको left के, right के, जो उन से भी passing certificate, अगर आपके passing certificate नहीं है तो marks ولगा देंगे, अगर passing certificate है तो दोनुची आपसे भी को लगेंगे यहाँ पर, टीकिए दोनुची जो हो कि 10th class, 12th class next आते हैं, आपसे भी को domicile domicile certificate आपसे भी कहाँ पर use होगा, domicile certificate से आप से भी क्या होगा है क्योंकि इसमें state wise cutoff लगेगी जब इसमें state wise cutoff लगेगी ना तो आप से भी को domicile की जरुत पर लेगी आपर domicile certificate आगे अगर बात करते है domicile के बाद आप से भी क्या पर आते है अधार card, pen card जो भी आप से भी के पास में ID है तो हम यहापर अधार card लिख देते हैं आप से भी कहाँ पर एक ID लग जाएगी अधार card हमने लिख दिये जो आप से भी के पास में ID हाप पर मांगी कि आप लोग आप यहाँ पर use कर लेंगे अधार card के बाद आप से भी कहाएगा कि जिसके पास NCC है वो अपना NCC यूज़ करेंगे NCC का सर्टिफिक्ट जिसके पास से वो अपना NCC का सर्टिफिक्ट यहाँ पर use करेगा जिसके पास में extra mark sheet है वो अपना यहाँ पर extra mark sheet भी यहाँ पर use हो जाएंगी ठीक है उसकी बाद आप से भी कहाँ पर अधार card ID होगे आप से भी का सारी चीज़ होगे photo identity proof आप से भी को जाएगा फिर आप से भी कहाँ पर जिसके पास NOC type जो भी कुछ आप से भी के extra चीज़े हैं वो आप लोग यहाँ पर use कर सकते हैं जो extra वाले हैं ठीक है passport side photograph जो की color होना चाहिए ठीक है बाकि आप से भी कहाँ पर यह चीज़े use होने वाली हैं अगर आगे बात करते हैं आप से भी कह जो आगे आप लोग देखेंगे ठीक है कोई भी चीज़ अगर miss हो जाएगी तो मैं आपको telegram पर update दे देता हूँ तो आप लोग telegram पर जाकर उसको अच्छे से देख लेना या फिर जो बच्चे हैं वो आप लोग आपस में discuss कर लेना आई होब आप लोग समझ गयो होंगे इन document को तयार कर ले जिसके पास domicile certificate नहीं है तो वह domicile के बिना आप से भी के cutoff कैसे लेगेगी state wise आप से भी को problem आजाएगी तो आप से भी के पास domicile होना चाहिए बाकी आई होब आप लोग अच्छे समझदार लोग हैं तो चैनल को subscribe कर देना और वीडियो को like and share कर देना अपने दोस्तों में जैहिन